नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ जिसे आप जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ प्रोजेक्ट में या बच्चों के प्रोजेक्ट में डालिए, ये सब में अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें 6 के मल्टीपल फंदे चाहिए और 2 फंदा एक्स्ट्रा, तो मैंने 20 फंदे डाले हैं। 6 6 6 और लास्ट में एच के लिए 2 फंदे। तो ये डिज़ाइन सामने की तरफ से शुरू होता है, तो यदि आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा सकते हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब ऊन को अपनी ओर करेंगे और 2 फंदों को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए पहले उल्टा बनाएंगे, फिर हमें इन फंदों को गिराना नहीं है, इसी में हम उन दूसरी ओर करेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे। हमें अभी इसे गिराना नहीं है, ऊन को अपनी ओर करना है और फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक उल्टा फंदा। तो हमने 2 फंदों से 3 फंदे बना लिए। अब नेक्स्ट 2 फंदे लेंगे और इसमें एक बार उल्टा बनाएंगे, फिर बिना गिराए इसी में एक बार सीधा, फिर बिना गिराए इसी में एक बार उल्टा। नेक्स्ट 2 फंदे लेंगे और फिर इन दोनों में एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर उन दूसरी ओर करेंगे, इन्हीं दोनों फंदों में एक बार सीधा और फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार उल्टा। तो हमने 2 फंदों से 3 फंदे बना लिए। अब उन दूसरी ओर करेंगे और 6 फंदा सीधा बुनेंगे। 1 2 3 4 5 और 6। 6 फंदा सीधा बुनने के बाद ऊन को अपनी ओर करेंगे, 2 फंदों को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए पहले उल्टा बुनेंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों को बिना गिराए इसी में सीधा, फिर इन्हीं दोनों फंदों को बिना गिराए इसी में उल्टा। तो 2 फंदों से हमने 3 फंदे कर लिया। अब नेक्स्ट 2 फंदे लेंगे, फिर एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर इन्हीं में एक बार सीधा, फिर इन्हीं में एक बार उल्टा। तो 2 फंदों से हमें 3 फंदे बना लेने हैं। शुरू में हमें उल्टा बुनना है, फिर सीधा बुनना है और फिर उल्टा।
और लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा पहला लाइन कंप्लीट होता है। अब ये रॉन्ग साइड है और हमारा दूसरा लाइन, तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। अब देखिए ये एक से हमने 3 फंदे बनाए थे, तो पहला फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब 2 फंदों को एक साथ लेके और तब इन्हें हम उल्टा बुनेंगे, तो 3 से हमारे वापस 2 फंदे हो गए। अब फिर ये 1 से 3, 2 से 3 किया गया फंदा है, तो पहले हम एक बुनेंगे 3 फंदों में, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर 2 फंदों को एक साथ लेके उल्टा, 3 फंदों में एक फंदा उल्टा, फिर 2 फंदों को एक साथ लेके उल्टा, बीच के 6 फंदे हैं उन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। अब फिर ये 2 से 3 किए गए फंदे हैं, तो पहले हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर 2 फंदों को एक साथ लेके उल्टा, पहले एक फंदा उल्टा, फिर 2 फंदों को एक साथ लेके उल्टा। 3 फंदों में पहले एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर 2 फंदों को एक साथ लेके उल्टा बुनेंगे, फिर लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम उल्टा बुनेंगे। तो इस तरह हमारा दूसरा लाइन कंप्लीट होता है। अब हम डिज़ाइन के तीसरे लाइन पे हैं और सामने से, तो पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, अगले फंदे को हम सीधा बुनेंगे। अब देखिए ऊन को अपनी ओर करेंगे और नेक्स्ट 2 फंदे हम एक साथ लेंगे। दोनों को एक साथ लेते हुए पहले उल्टा, उन दूसरी ओर सीधा, फिर उन अपनी ओर और इन्हीं दोनों फंदों में उल्टा। नेक्स्ट 2 फंदे हम लेंगे। अब देखिए एक इसमें का है, ये डिज़ाइन बना था, तो एक इन 2 फंदों में एक फंदा इस डिज़ाइन से और एक फंदा दूसरे डिज़ाइन से। इन 2 फंदों को हम एक साथ लेंगे, एक बार उल्टा बनाएंगे, फिर इन्हीं में एक बार सीधा, फिर इन्हीं में एक बार उल्टा। तो हमने 3 गुटकों पे 2 गुटके बनाए। अब उन दूसरी ओर करेंगे। पिछली बार यहाँ पे 6 फंदे हमने सीधे बुने थे, एक एक फंदा दोनों साइड से आ जाएगा, तो अब हो जाएगा 8 फंदे सीधे। 1 2 3 4 5 6 7। और देखिए अब ये जो हमने डिज़ाइन बनाया था तो उसका एक फंदा इधर आ जाएगा, ये हो जाएगा 8। अब एक इस डिज़ाइन से और एक इस डिज़ाइन से, दोनों डिज़ाइन से एक एक फंदा लेंगे और इन दोनों को एक साथ लेते हुए पहले उल्टा, फिर इसी में सीधा, फिर इसी में उल्टा। अब फिर नेक्स्ट इन दोनों फंदों को देखिए, एक इस डिज़ाइन का है, एक दूसरे डिज़ाइन का है, दोनों को एक साथ लेंगे और एक साथ लेते हुए पहले उल्टा बनाएंगे, फिर सीधा और फिर उल्टा।
उन दूसरी ओर। अब 2 फंदे बचे हैं जिन्हें हम सीधा बना लेंगे। तो पिछली बार हमने यहाँ पे 3 गुटके बनाए थे, अब की हमने 2 गुटके बनाए। रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे हो जाएंगे, जिसमें हमने 3 फंदे बनाए हैं, 2 से 3 फंदे बनाए हैं, उसमें एक बार एक फंदे को लेंगे और एक बार 2 फंदे को लेंगे। एक बार एक फंदे को उल्टा बुनेंगे, फिर एक बार 2 फंदों को एक साथ लेके उल्टा बुनेंगे। तो जितने हमारे फंदे पहले थे वापस उतने ही फंदे हो जाएंगे। डिज़ाइन का 5वां लाइन और सामने से तो 3 फंदा हम सीधा बुनेंगे, 1, 2 और 3। और अब एक इस डिज़ाइन से एक इस डिज़ाइन से लेंगे, दोनों 2 फंदे लेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे और इन्हीं दोनों में हमें डिज़ाइन बनाना है। तो एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार सीधा और फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार उल्टा। अब उन दूसरी ओर करेंगे, 4 फंदे सीधे बुनेंगे, 1, 2, 3, 4। फिर उनको अपनी ओर करेंगे, 2 फंदों को एक साथ लेंगे, एक बार उल्टा बनाएंगे, फिर इन्हीं में एक बार सीधा और फिर इन्हीं में एक बार उल्टा। फिर उन दूसरी ओर करेंगे, 4 फंदा सीधा बुनेंगे, 1, 2, 3, 4। उन अपनी ओर करेंगे। अब देखिए ये हमने 2 डिज़ाइन बनाया था, तो अब की एक फंदा इस डिज़ाइन से, एक फंदा इस डिज़ाइन से, इन दोनों फंदों को एक साथ लेंगे और एक बार उल्टा बनाएंगे, फिर उन दूसरी ओर एक बार सीधा और फिर उन अपनी ओर एक बार उल्टा। लास्ट में 3 फंदे बचेंगे जिन्हें हम सीधा बना लेंगे। सातवीं लाइन और सामने से अब 8 फंदा सीधा बुन लेंगे, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे और 7 फंदे सीधे, 2, 3, तो ये 8 फंदे हो गए। अब देखिए यहाँ पे हमने डिज़ाइन बनाया था, तो अब डिज़ाइन एक एक फंदा के आगे बढ़ जाएगा। उन अपनी ओर करेंगे और अब एक फंदा इस डिज़ाइन से और एक फंदा इन सीधे फंदों से, 2 फंदों को एक साथ लेंगे, पहले उल्टा बुनेंगे, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर 2 फंदों को एक साथ लेंगे, एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर सीधा बुनेंगे और फिर उल्टा। तो हमने एक के ऊपर 2 गुटके बना दिए। अब लास्ट में जितने फंदे बचे हैं उन्हें हम सीधा बुन लेंगे।
रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। 2 से 3 किए गए फंदों को वापस हम 3 से 2 कर लेंगे। 9th रो और फ्रंट साइड 7 फंदे सीधे बुनेंगे। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। अब देखिए यहाँ पे 2 गुटके हैं, हमें 3 बनाने हैं, तो उन अपनी ओर करेंगे एक डिज़ाइन से और एक सीधे फंदों को एक साथ लेंगे और पहले उल्टा बनाएंगे, फिर सीधा और फिर उल्टा। फिर नेक्स्ट 2 फंदों को एक साथ लेंगे। देखिए एक इस गुटके से है, एक इस गुटके से, दोनों फंदों को एक साथ लेंगे, एक उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर सीधा, फिर उल्टा। फिर 2 फंदों को एक साथ लेंगे, सीधा उल्टा बनाएंगे, फिर सीधा, फिर उल्टा। तो हमने 2 के ऊपर 3 गुटके बना लिए। अब उन दूसरी ओर करेंगे, बचे हुए फंदों को सीधा बुन लेंगे। 11वां लाइन और सामने से 8 फंदों को सीधा बुन लेंगे। 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8। अब देखिए अब हमें 3 गुटके थे, अब की हमें 2 गुटके ही बनाना है। तो एक गुटके का एक फंदा इधर सीधे में आ गया। अब उन अपनी ओर करेंगे, एक इस गुटके से और एक दूसरे गुटके से, दोनों से एक एक फंदे लेंगे और एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर सीधा और फिर उल्टा। फिर नेक्स्ट देखिए दोनों गुटकों से एक एक फंदे लेंगे, एक बार उल्टा बनाएंगे, फिर सीधा, फिर उल्टा। अब शेष फंदों को सीधा बुन लेंगे। 13वां लाइन और सामने से 3 फंदा हम सीधा बुनेंगे। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे, 2 फंदा सीधा। अब उन अपनी ओर करेंगे, 2 फंदों को एक साथ लेंगे, पहला उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा। फिर उन दूसरी ओर करेंगे, 4 फंदा सीधा बुनेंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे और दोनों गुटके से एक एक फंदा लेंगे। देखिए अब ये 3 से 2 हुआ, 2 से ये 1 हो जाएगा। तो पहले उल्टा बुनेंगे, फिर सीधा, फिर उल्टा। उन दूसरी ओर करेंगे, 4 फंदा सीधा बुनेंगे, 2 फंदों को एक साथ लेंगे, पहले उल्टा बनाएंगे, फिर सीधा, फिर उल्टा, फिर 3 फंदे लास्ट में बचेंगे जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। अब यहाँ देखिए ये फंदा, ये गुट डिज़ाइन हमारा क्लोज हो गया और यहाँ से नया डिज़ाइन शुरू हो गया। यानी कि अब हम 2 फंदा सीधा बुनेंगे और इस देखिए ये डिज़ाइन बना है तो एक फंदा इस साइड से एक फंदा इस साइड से लेंगे और यहाँ पे 2 गुटके बन जाएंगे उन अपनी ओर। अब 2 गुटके हम यहाँ पे बनाएंगे। अब बीच में 8 फंदे सीधे बुनेंगे। 1 2 3 4 5 6 7 और 8। अब देखिए यहाँ पे हमने डिज़ाइन बनाया था तो एक गुटका है, अब यहाँ पे 2 गुटके बनेंगे, यानी एक डिज़ाइन से फंदा लेंगे और एक सीधे फंदे में से उन अपनी ओर करेंगे। 2 फंदों को एक साथ लेंगे, पहले उल्टा फिर सीधा और फिर उल्टा, फिर 2 फंदों को एक साथ लेंगे, उल्टा सीधा फिर उल्टा, और लास्ट में 2 फंदे बचे हैं जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। 17वीं लाइन और सामने से 17वीं लाइन से हमारा फिर पहला लाइन शुरू हो जाएगा। यानी कि अब देखिए यहाँ पे 2 गुटके हैं, एक एक फंदा साइड से लेंगे और यहाँ पे 3 गुटके बन जाएंगे। पहला फंदा स्लिप करेंगे उन अपनी ओर, फिर 2 फंदा को एक साथ लिया, उल्टा सीधा उल्टा, फिर 2 फंदों को एक साथ लेंगे, पहले इनमें उल्टा बनाएंगे, फिर सीधा फिर उल्टा, फिर 2 फंदों को एक साथ लेंगे, पहले उल्टा फिर सीधा फिर उल्टा, फिर उन दूसरी ओर 6 फंदे बीच में हम सीधा बुनेंगे। 1 2 3 4 5 6। देखिए ये डिज़ाइन क्लोज हो गया और यहाँ पे फिर 3 गुटके बन जाएंगे। उल्टा सीधा उल्टा, फिर 2 फंदे लेंगे, उल्टा सीधा उल्टा, फिर 2 फंदे एक साथ लेंगे, उल्टा सीधा उल्टा, उन दूसरी ओर लास्ट फंदा एज स्टिच है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। यानी यहाँ से हमारा फिर पहला लाइन शुरू हो गया। तो 16 लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है। अब देखिए फिर यहाँ से 3 गुटके हैं, फिर 2 हो जाएंगे, फिर जब एक होगा तो फिर ये वाला यहाँ पे नया शुरू हो जाएगा। तो 16 लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है और डिज़ाइन बनके तैयार है। देखिए सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है। देखिए जब यहाँ पे गुटका क्लोज हुआ और यहीं से नया गुटका, ये नया डिज़ाइन शुरू हो जा रहा है। यहाँ देखिए ये क्लोज हो रहा है, ये डिज़ाइन क्लोज हो रहा है और इसी के साथ यहाँ पे नया डिज़ाइन शुरू हो जा रहा है। तो ये एक खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। आप इसे बनाइए, ये बेहद खूबसूरत डिज़ाइन है, आपके प्रोजेक्ट की शोभा बढ़ा देगा। तो फ्रेंड्स डिज़ाइन आपके सामने है, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। Thanks for watching.